न्यूज़ क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़चक्र, मैं अभिसार शर्मा। इन नामों पर गौर कीजिए। हिबा बेग, खुशबू खान, सबा नकवी, आरफा खानम, साइमा, इस्मत आरा और इनके अलावा सौ अन्य नाम। आप जानते हैं नाम किन के हैं? जाहिर सी बात है ये तमाम नाम मुस्लिम औरतों के हैं, मुस्लिम लड़कियों के हैं। मगर क्या आप जानते हैं इनके साथ क्या हुआ है? जी हां, दो दिन पहले खबर आती है कि बुल्ली डील्स गिटहब नाम की एक वेबसाइट पर करीब 100 मुस्लिम महिलाओं की ऑनलाइन बोली लगाई गई है, ऑनलाइन नीलामी की गई है। आप कहेंगे ये तो सुना सुना लगता है। सही कहा आपने। आज से कई महीनों पहले सुल्ली डील्स के नाम से कुछ मुस्लिम महिलाओं की ऑनलाइन बोली लगाई गई थी और बात वहां नहीं रुकी। क्लब हाउस जो कि एक प्लेटफॉर्म है जहां आप आपस में बात कर सकते हैं, ऑडियो कॉन्वर्जेशंस हो सकते हैं, वहां पर बाकायदा कुछ लोग आपस में बात कर रहे थे, मुस्लिम महिलाओं के बारे में घृणित बातें, अश्लील बातें कर रहे थे। बार बार ये चीजें दोहराई जा रही हैं और आपको खुद से सवाल पूछना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। मगर उससे पहले मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा 2014 के वक्त चुनावों से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दिए गए इस नारे की तरफ, बहुत हुआ औरतों पर वार, अब की बार मोदी सरकार। 2014 से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश से वादा किया था कि महिलाओं की सुरक्षा को लेकर जो ढिलाई बरती गई है 2014 से पहले, वो आगे अब नहीं। महिलाओं की सुरक्षा को लेकर भारतीय जनता पार्टी बहुत गंभीर होगी और सख्त कार्रवाई होगी। मगर फिर हमारे सामने ऐसी ढेरों मिसालें सामने उभर कर आईं जो 2014 से पहले भी नहीं हुई थी। 2014 से पहले भी महिलाओं के साथ अत्याचार होते थे, 2014 से पहले भी मुसलमानों के साथ अत्याचार होते थे, मगर 2014 के बाद क्या होना शुरू हुआ मैं आपको बताता हूं। 2014 के बाद दोस्तों, जब किसी महिला के साथ बलात्कार होता था तब उस महिला के परिवार के खिलाफ पूरा बीजेपी का प्रचार तंत्र खड़ा हो जाता था। आपको मैं सिर्फ दो मिसालें देना चाहूंगा। हाथरस में गुड़िया के साथ दुष्कर्म और उसके बाद उसकी हत्या हो जाती है। उस इलाके में धारा 144 लगा दी जाती है, मगर जो दबंग थे, जो लोग हत्यारों और बलात्कारियों से जुड़े हुए थे उन पर वो धारा 144 नहीं लागू होती। वो लोग खुलेआम कैमरे के सामने उन विपक्ष के नेताओं को धमकाते हैं जो लोग उस लड़की के परिवार के साथ सहानुभूति जतलाने के लिए आते हैं। यही नहीं, योगी सरकार का खुद का एक अधिकारी कहता है कि साहब बलात्कार हुआ ही नहीं, और फिर उसे अदालत फटकार लगाती है। इलाहाबाद हाईकोर्ट खुद कहता है कि अगर आपकी लड़की होती तो क्या आप रातों रात उसका शव जला देते? जी हां, सही सुना आपने, रातों रात शव जला दिया गया था उस गुड़िया का, उस पर पेट्रोल छिड़क के। फिर कुलदीप सिंह सेंगर, एक और मिसाल आपके सामने। इस एक आदमी ने उस गुड़िया के साथ बलात्कार किया, अब वो जेल में है और फिर उसका पूरा परिवार तबाह कर दिया जाता है। मगर हर बार भारतीय जनता पार्टी और उनका प्रचार तंत्र बलात्कारियों के साथ खड़ा दिखाई देता है। यही नहीं, इन दो चेहरों पर गौर कीजिए, राम रहीम और आसाराम। मुझे आपको बतलाने की जरूरत नहीं है दोस्तों कि इन दोनों जो लोग हैं, जो तथाकथित धर्मगुरु रहे हैं, इन्होंने जिस तरह से अपने भक्तों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया है और अब ये बलात्कार और हत्या के आरोप नहीं, गुनाह साबित होने पर इस वक्त जेल की सजा काट रहे हैं। इनके सबसे बड़े समर्थक कौन रहे हैं? इसलिए जब मैं ये तमाम चीजें देखता हूं तब हिबा के साथ, इस्मत के साथ, सायरा के साथ, सबा के साथ, खुशबू के साथ या आरफा के साथ जो हो रहा है उस पर मुझे ताज्जुब नहीं होता है दोस्तों। और सबसे दुख की बात यह है कि सरकार अब भी खामोश है। खाना पूर्ति के लिए आईटी मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव का एक बयान सामने उभर कर आ गया है, मगर सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति के लिए और उसके अलावा कुछ नहीं। मैं आज सवाल पूछना चाहता हूं इस देश की जनता से, मैं आज सवाल पूछना चाहता हूं इस देश के विपक्ष से कि हम इस मुद्दे पर कब तक खामोश रहेंगे? फॉर गॉड सेक, औरतों की बोली लगाई गई है, नीलामी की गई है, इससे ज्यादा शर्मनाक बात हो सकती है भारत के लिए कुछ? नेता के विपक्ष राहुल गांधी ने इस मुद्दे का जिक्र जरूर किया है, मगर एक बहुत ही सतही ट्वीट के जरिए उन्होंने जिक्र किया आपके स्क्रीन पर उनका ट्वीट। इसमें ना बुल्ली डील्स का जिक्र है, ना उन औरतों का जिक्र है जिन पर निशाना साधा गया है। क्यों? मैं समझना चाहता हूं क्यों? मुस्लिम महिलाएं जिनकी बोली लगाई जा रही है, क्या उनके मुद्दे उठाने से आपके वोट कट जाएंगे? मुझे खुशी इस बात की है कि शिवसेना जैसी पार्टी जिसके बारे में न जाने क्या-क्या कहा जाता रहा है, उनकी सांसद प्रियंका चतुर्वेदी ने बहुत ही उग्र तरीके से इस मुद्दे को उठाया है, बार-बार उठाया है दोस्तों, संसद के अंदर उठाया है। उन्होंने क्या कहा मैं चाहता हूं आप भी सुने।
जब सबसे पहले ये सुल्ली डील्स का मामला आया था, जहाँ पे एक वेबसाइट के माध्यम से महिलाओं की नीलामी हो रही थी, महिलाओं की फ़ोटोज़ का इस्तेमाल कर कर, खास करके एक कम्युनिटी को टारगेट कर कर कम्युनल टारगेटिंग हो रही थी, उनके बारे में अश्लील बातें हो रही थी, अभद्र भाषा का इस्तेमाल हो रहा था, उनको कमोडिटी की तरह यूज़ किया जा रहा था। तो मैंने इसके बारे में आईटी मिनिस्टर को लिखा था 30 जुलाई को, फिर 6 सितंबर को रिमाइंडर भेजा था, जिसका जवाब मुझे 2 नवंबर को मिला, जहाँ पे उन्होंने कहा कि इन साइट्स को ब्लॉक कर दिया है। पर साइट्स ब्लॉक करना एक प्रकार होता है, दूसरा होता है कि जो ये साइट्स बना रहे हैं उन पे किसी तरीके की कार्रवाई हो। जो कार्रवाई ना होते हुए आज हमने पहली जनवरी को फिर से ऐसा एक साइट देखा जहाँ पे बुल्ली डील्स के नाम से इनको आ, किया गया। मैंने आईटी मिनिस्टर को फिर से रिक्वेस्ट की है कि आप जब तक ऐसे लोगों को जो महिलाओं को इस तरीके से उनके बारे में बात करते हैं, टिप्पणियाँ करते हैं, उन पे कार्रवाई नहीं करेंगे तो ऐसी घटनाएं वापस होती रहेंगी। मैंने मुंबई पुलिस को, क्योंकि कुछ महिलाएँ जो टारगेट हुई हैं वो मुंबई से होती हैं, तो मैंने मुंबई पुलिस कमिश्नर को भी इस बारे में कहा है and Mumbai police will be investigating it. I am grateful to the DGP Maharashtra as well as police commissioner Mumbai who have taken this up on a priority and इस पे इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी है। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो इसके पीछे हैं, जो इस तरीके की अश्लील काम कर रहे हैं, उन पे किसी न किसी तरीके की सख्त कार्रवाई होगी।
मैं फिर उसी बात पर आना चाहूंगा, मैं फिर आपसे पूछना चाहूंगा कि आखिर हो क्यों रहा है ये? हो इसलिए रहा है क्योंकि हमने एक के बाद एक गुनाह को होने दिया। भारतीय जनता पार्टी सरकार खामोश रही। जब भी उनके नेताओं और उनके प्रचार तंत्र के सामने ये मुद्दे उठाए जाते रहे तो उन्होंने उसका मजाक बनाया, उन्होंने उसके पीछे देश को बदनाम करने की साजिश देखी। मैं आपसे समझना चाहता हूं दोस्तों, अगर आपके घर की लड़कियों की फोटो को ऑनलाइन सार्वजनिक कर दिया जाए और लोगों से कहा जाए कि आओ इनकी बोली लगाओ, तब आप कैसा महसूस करेंगे? आज तो ये नाम हिबा के हैं, आज तो खुशबू है, आज तो आरफा है, मगर कल नेहा भी हो सकती है, रूपा भी हो सकती है। तब आप क्या करेंगे? और हो सकता है ये नेहा, रूपा, कविता आपकी बहन हो, आपकी बेटी हो, तब आप क्या करेंगे बताइए? और देखिए, मैं ये इमोशनल एंगल नहीं इस्तेमाल करना चाहता हूं कि किसी की बेटी किसी की बहन नहीं साहब, मुद्दा इंसानियत का है, मुद्दा ह्यूमन राइट्स का है, मुद्दा हमारे दूसरे नागरिकों का है जो इस देश के अपने नागरिक हैं, इस देश के प्राउड सिटीजन्स हैं, उनके मानवाधिकार का है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं वो किस कदर फ्रस्ट्रेशन महसूस कर रहे हैं? क्या आप उनके आक्रोश का अंदाजा लगा सकते हैं? क्या आप उनके परिवारों के आक्रोश का अंदाजा लगा सकते हैं? और ऐसा क्यों हो रहा है, फिर से गौर करना पड़ेगा दोस्तों। यति नरसिंहानंद सरस्वती जैसा एक आदमी खुलेआम मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलता है, उसे पूरी तरह से भाजपा सरकार नजरअंदाज कर देती है।
भाजपा के सांसद साक्षी महाराज जैसे लोग तो उन्हें समर्थन देते हैं। यही नहीं, ये आदमी कपिल मिश्रा, भाजपा का नेता, ये भी यति नरसिंहानंद सरस्वती को समर्थन देता है और उसके पक्ष में लोगों से पैसे मांगता है, पैसे उगाही एक तरह से होती है। उसके बाद धर्म संसद होती है। उस धर्म संसद के अंदर देश के खिलाफ जंग छेड़ने की बात होती है, मुसलमानों पर निशाना साधने की बात होती है। यह भी कहा जाता है कि हिंदुओं तलवारों से बात नहीं चलेगी, बड़े-बड़े हथियार रखने होंगे। कालीचरण नाम का एक तथाकथित साधु जो है वो रायपुर में एक मंच पर खड़ा होकर महात्मा गांधी को गालियां बकता है। रायपुर पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है, मगर फिर उसके पक्ष में कौन सामने उभर कर आता है? इन चेहरों पर गौर कीजिए। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्र, भाजपा के नेता छत्तीसगढ़ के अंदर बृजमोहन अग्रवाल, ये लोग कालीचरण जैसे लोगों के पक्ष में आते हैं जो महात्मा गांधी को गाली दे रहे होते हैं, चाहे इनके तर्क जो भी हों। मैं नहीं भूला हूं, नरोत्तम मिश्र कह रहे थे कि जिस तरह से रायपुर पुलिस ने भोपाल में घिसकर घुसकर जो है कालीचरण की गिरफ्तारी की है, यह संघीय ढांचे के खिलाफ है। जब बिहार पुलिस मुंबई पहुंच जाती है सुशांत सिंह राजपूत मामले में, तब आपको संघीय ढांचे की याद नहीं आती है। और यहां पर यह आदमी महात्मा गांधी को गाली दे रहा है, यह सब ऑन कैमरा है। मैं इन तमाम चीजों का जिक्र आपसे क्यों कर रहा हूं? क्योंकि इन मुद्दों पर हम खामोश रहे, इन मुद्दों पर हम खामोश रहे, इनका हौसला बढ़ता गया और अब हौसले तमाम हदों को पार कर रहे हैं। मगर अब भी यह बयानबाजी है दोस्तों। मुझे डर है कि अब लक्ष्मण रेखाएं लांघी जाएंगी और ये लक्ष्मण रेखाएं किस तरह से लांघी जाएंगी उसे सोचकर भी सिहरन पैदा होती है। आज मैं आपके सामने कुछ मुद्दे रखना चाहता हूं। मुद्दा नंबर एक, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कब तक खामोश रहेंगे? बहुत हुआ नारी परिवार, अब की बार मोदी सरकार। क्या इस नारे पर शर्तें लागू हैं? क्या यह नारा सिर्फ कुछ महिलाओं पर लागू होता है? क्या इस नारे में मुस्लिम महिलाओं के लिए सुरक्षा निहित नहीं है? हालांकि एक बात स्पष्ट हो जानी चाहिए, निशाने पर सिर्फ मुस्लिम महिलाएं नहीं रही हैं। आपने देखा होगा कि जब हाथरस की गुड़िया के साथ दुष्कर्म और फिर उसकी हत्या हुई थी, तब पूरा भाजपा प्रचार तंत्र पीड़ित परिवार के खिलाफ है। इन्होंने बाकायदा सुपारी दे रखी थी कुछ न्यूज चैनल्स को, मैं नहीं भूला हूं, एक रिपब्लिक न्यूज चैनल और एक जी न्यूज चैनल, इन दोनों न्यूज चैनल्स ने बाकायदा परिवार पर निशाना साधा है। रिपब्लिक न्यूज चैनल का एंकर तो यह तक बोल रहा था कि ये फिल्म की कहानी है। जी न्यूज का चैनल जो है वो गुड़िया के भाई पर निशाना साध रहा था। कुछ न्यूज चैनल्स इसे ऑनर किलिंग मान रहे थे और आप जानते हैं दोस्तों, ऐसा कुछ सामने उभर कर नहीं आया है। तो आपको समझना पड़ेगा। मैं जानता हूं इस वक्त मुस्लिम महिलाओं में बेतहाशा नाराजगी है और सच बताऊं तो आज मैं शर्मिंदा हूं, न सिर्फ एक हिंदू होने के नाते, न सिर्फ एक पत्रकार होने के नाते, बल्कि इस देश का नागरिक होने के नाते। मैं शर्मिंदा हूं कि पिछले तीन चार सालों से न्यूज़ क्लिक पर आपके सामने मैं बात रखता रहा हूं, बेबाकी से बात रखता रहा हूं, मगर इन बातों से किसी पर अंकुश नहीं लगा। मैं यही मुद्दे तो अपने कार्यक्रमों में उठाता रहा हूं, मैं यही मुद्दे तो सामने आपके सामने रखते रहा हूं। इस समाज के वंचितों, इस समाज के माइनॉरिटीज, इस समाज में जो लोग हाशिए पर हैं, उनके ह्यूमन राइट्स की बातें ही तो आपके सामने रखता रहा हूं। मगर बावजूद इसके समाज जो है वो बद से बदतर हुआ जा रहा है। ये हमारे समाज का शर्मनाक पतन है। अगर आप अपने घरों में बैठ के बुल्ली डील्स नाम के इस प्रकरण पर खामोश हैं तो आपको अंदाजा नहीं है कि अभी तो ये महज शुरुआत है। ये आग कहां कहां कैसे कैसे फैलेगी, आपको और हमें इसका अंदाजा तक नहीं है। क्योंकि आखिरकार हम सबको अगर कोई चीज बांधती है ना, तो वो इंसानियत की डोर है। भारतीय जनता पार्टी और उनका प्रचार तंत्र और उनकी सोच इस डोर को काट रही है बेरहमी से। और जब बतौर समाज हमारे बीच ये डोर नहीं रहेगी जो अदृश्य है, जब ये सब कुछ खत्म हो जाएगा तो ये समाज बिखर जाएगा। क्योंकि बतौर समाज हम कैसे खड़े हैं? हम बतौर समाज खड़े हैं एक दूसरे का हाथ थामे हुए। हम सब एक दूसरे से लिंक्ड हैं और जो हमारे बीच में लिंक है वो इस बात पर निर्भर नहीं करता कि आप किस धर्म के हैं। नहीं, समाज ऐसे ही चलता है। इस समाज के अंदर हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब इस अदृश्य डोर से बंधे हुए हैं, इस लिंक में आपस में लिंक्ड हैं। जब ये लिंक ही नहीं रहेगा, जब ये डोर काट दी जाएगी तो हम बिखर जाएंगे, ये समाज ही धराशायी हो जाएगा। इस बात का अंदाजा भारतीय जनता पार्टी सरकार को तो है ही नहीं। आप जो इस देश की जनता हैं, आप भी अपने स्वार्थ के चलते इस मुद्दे पर खामोश हैं और आपको अंदाजा नहीं है कि इसका कितना बड़ा नुकसान इस देश की जनता चुकाएगी और चुका रही है। क्या आपको अंदाजा है दोस्तों, क्योंकि इस खबर को सिर्फ दो दिन हुए हैं बुल्ली डील्स वाली खबर को, क्या आपको अंदाजा है जब यह खबर दुनिया भर में फैलेगी तो इसका हमारी साख पर, इस देश की इज्जत पर क्या असर पड़ने वाला है? और क्या फिर उसका भी दोष आप मुझे देंगे कि मैं खबर क्यों कर रहा हूं? हम्म? आपको लगता है कि मैं खामोश रहूं, मेरे देश की महिलाओं, मेरे देश की बहनों को इस तरह से टारगेट किया जाए, उनकी नीलामी की जाए और मैं खामोश रहूं?
बताइए। मैं खामोश नहीं रहूंगा दोस्तों। ये तर्क मुझे मत दीजिए कि मेरी इस खबर से देश बदनाम होता है। नहीं साहब, देश तब बदनाम होता है जब लोग इस तरह के गुनाह करते हैं और सरकार उस पर चुप रहती है। जो लोग सुल्ली डील्स के पीछे थे उन लोगों के बारे में तो कई चीजें सामने थीं, उनकी आवाज, उनकी पहचान। यही नहीं, उनमें से एक व्यक्ति यह भी कह रहा था, यह भी कह रहा था कि मैंने अपने घर में काम करने वाली एक लड़की के साथ दुष्कर्म किया है। बावजूद इसके उस व्यक्ति को जेल नहीं भेजा गया। अगर उसको जेल भेजा जाता, अगर उन तमाम लोगों पर कार्रवाई की जाती, तो यकीनन आने वाले दिनों में लोग इस तरह की हरकत करने से दो बार सोचते। तब ये बुल्ली डील्स सुल्ली डील्स के बाद नहीं आता। मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगा दोस्तों कि इस देश के अंदर धर्मों के बीच फॉल्ट लाइंस रही हैं, हमारे बीच गतिरोध रहे हैं, हमारे बीच मतभेद रहे हैं, मगर हमें कोई चीज अगर बांधे रखी है तो वह है इंसानियत। अगर दूसरे धर्म की कोई महिला पर अत्याचार हो रहा है तो हमारे आंखों में आंसू इसलिए आते हैं क्योंकि हमारे अंदर इंसानियत है। राजनीति वो सब कुछ खत्म कर देना चाहती है और जब वो सब कुछ खत्म हो जाएगा तो आप और हम सिर्फ जिंदा लाश बनकर रह जाएंगे। अंग्रेजी में वो एक शब्द है ना, ज़ॉम्बीज। <laughs> हम ज़ॉम्बीज बन के रह जाएंगे दोस्तों, उसके अलावा कुछ नहीं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि बीजेपी सरकार इस पर सक्रिय होगी। जो लोग इस तरह की नफरत, इस तरह की अश्लीलता, इस तरह का जहर समाज में फैला रहे हैं, उन पर कार्रवाई होगी। क्योंकि अगर हम खामोश रह गए दोस्तों तो हमारा वर्तमान हमें माफ नहीं करेगा, और अगर हमारा वर्तमान हमें नहीं माफ करेगा तो हमारा इतिहास सिर्फ और सिर्फ एक काली खाई बनकर रह जाएगी। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।